हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक स्टोरी पढ़ेंगे जिसका नाम है Northanger Abbey. यह एक प्लेस होता है दोस्तों। इस नॉवेल को लिखने वाली है जेन अगस्टिन। जेन अगस्टिन दोस्तों, जिनका जन्म हुआ 16 दिसंबर 1775 यूके में और इनकी मृत्यु हो गई 18 जुलाई 1817 में। इनकी मृत्यु के बाद इसके भाई ने इस नोवेल को पब्लिश किया जिसका नाम था Northanger Abbey, जो कि अट्ठा 1817 में पब्लिश हुई जब जेन अगस्टिन की मृत्यु हुई। जेन अगस्टिन ने अपनी लाइफ में काफ़ी बड़े बड़े नॉवेल्स लिखे दोस्तों, जैसे कि प्राइड एंड प्रेजुडिस। अब हम Northanger Abbey में आते हैं जिसमें यह स्टोरी है कि यह एक प्लेस है जहाँ पे एक कैथरीन नाम की लड़की जाती है और उसके साथ क्या-क्या होता है और कैसे फिर वो वहाँ पे शादी करके रहती है, यह हम देखेंगे। इस स्टोरी को अच्छे से समझने के लिए हमें पहले कैरेक्टर लिस्ट जानना होगा दोस्तों कि कौन-कौन से कैरेक्टर स्टोरी में हैं। तो सबसे पहले हैं दोस्तों हमारी हीरोइन कैथरीन मोरलैंड और दूसरे हैं उनके भाई जेम्स। उसके बाद कैथरीन के हस्बैंड हेनरी टिलनी और उनके ससुर जनरल टिलनी और उनका देवर कैप्टन टिलनी और उनकी एक ननद होती है जिनका नाम होता है एलिनोर। इजाबेला उनकी एक दोस्त थी कैथरीन की, जो कि काफ़ी चालबाज थी और उसका भाई भी उतना ही चालबाज था जिसका नाम था जॉन थॉर्ने। यह सब कैरेक्टर्स आएंगे दोस्तों। मेन हमारा मोटिव है कैथरीन मोरेलैंड के बारे में जानना और उनके भाई जो कि जेम्स हैं, ये इन लोगों के बारे में जानना। तो कैथरीन मॉरवे जो रहती है दोस्तों, इसमें एक लड़की होती है जो कि थोड़ा मिडिल क्लास की होती है, लेकिन इसके जो एक अंकल आंटी होते हैं पड़ोसी, वो काफ़ी अमीर होते हैं और उनका कोई बच्चा नहीं होता। आइए हम दोस्तों पहले स्टोरी की शुरुआत करते हैं और धीरे-धीरे जानते हैं कि अब ये कैसे कैरेक्टर्स हमारी स्टोरी में आने का स्टार्ट करेंगे। कहानी की शुरुआत में दिखाया जाता है दोस्तों कि कैथरीन मोरलैंड जो है उन वो अपने भाई और अपने परिवार के साथ रहती थी, पर वहाँ जो एक पड़ोसी होते हैं मिस्टर और मिसेस लैन, उनका कोई बच्चा नहीं होता, तो वो कैथरीन को ही अपना बच्चा मानते हैं और उसे फ्लॉट्रेन से बाथ घुमाने के लिए ले जाते हैं। वो रहती थी फ्लॉट्रेन में, पर वो मिसेस और मिसेस एलाइन उसे बाथ एक नाम का जगह था, वहाँ पे उसे घुमाने ले आते हैं। कैथरीन को गॉथिक नोवेल पढ़ना इतना अच्छा लगता है कि वो उस टूर में भी, बाथ जाने के टूर में भी उस नोवेल को लेकर आती है। वहाँ पे नोवेल पढ़ते वक्त उसे हेनरी टिलनी मिलता है।
जो कि काफ़ी अच्छा आदमी होता है, फादरी होता है और काफ़ी गुड लुकिंग होता है, इसलिए कैथरीन को वो बहुत अच्छा लगता है और वह उससे बातें भी करती है। पर जल्द ही हेनरी टिलनी को कहीं जाना रहता है और वो वहाँ से बात से चला जाता है। अब हेनरी टिलनी के जाने के बाद कैथरीन काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाती है दोस्तों, क्योंकि वो उससे प्यार करने लगी थी, पर वो नहीं समझा हेनरी टिलनी और चला गया। उसके बाद एंट्री होती है तीन बेटियों की और एक माँ की, जो कि है मिस्टर थॉर्पे और उनकी तीन बेटियाँ। तीनों बेटियों का जिक्र तो इसमें नहीं किया गया है दोस्तों, लेकिन एक बड़ी बेटी जिसका नाम है इजाबेला, वो आती है और हमारी हीरोइन कैथरीन से दोस्ती करती है। जब इजाबेला और कैथरीन की दोस्ती हो जाती है दोस्तों, तो वह अच्छी सहेलियां बन जाती है और काफ़ी सारी बातें शेयर करती हैं। वो बताती हैं कि मेरा एक भाई है और वो उन्हें लेकर भी आती है। तो जिस तरह कैथरीन अपने भाई जेम्स को लाती है, उसी तरह इजाबेला भी अपने भाई जॉन थॉर्पे को लाती है। पर जब वो लोग सामने आते हैं तो पता चलता है कि जेम्स और थॉर्पे, जॉन थॉर्पे एक दूसरे को जानते थे। कैसे जानते थे? क्योंकि वो दोनों ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में साथ में पढ़े हुए थे। तो अब ये दोनों लड़कियां भी दोस्त हो गई, कैथरीन और आपका इजाबेला, और जॉन और जेम्स भी दोस्त बन गए। अब इन चारों में जब नज़दीकियां बढ़ने लगती है दोस्तों, तब पता चलता है कि जो कैथरीन है वो जॉन को बिल्कुल पसंद नहीं करती, पर जॉन उसे प्यार करने लगता है क्योंकि वो सोचता है कि कैथरीन काफ़ी ज़्यादा रईस है। और इधर इजाबेला भी जेम्स के साथ का प्यार में पड़ जाती है और ये दोनों एक दूसरे से प्यार करते थे, इसलिए उनका संबंध आगे बढ़ता है। पर जॉन और कैथरीन का कोई भी संबंध आगे नहीं बढ़ता, क्योंकि जॉन हमेशा उसके पैसों पे लगा हुआ था और वो जॉन को लाइक नहीं करती कैथरीन, तो वो जॉन को हटा देती है। फिर जॉन क्या चाहता है कि हम किसी तरह इसका पैसा हड़प लें। तब वो एक आदमी को लाता है जिसका नाम होता है जनरल टिलनी। जनरल टिलनी जो होता है दोस्तों, एक कैप्टन होता है। उसे वो जॉन बताता है कि तुम अपने बेटी का शादी इससे कर दो और इसकी सारी जायदाद हड़प लो। तब जनरल टिलनी कहता है कि मैं इसका अपना बेटा से शादी कैसे करा दूं, ये तो मेरे बेटे को जानती भी नहीं है। तब जॉन बताता है कि हेनरी टिलनी जो तुम्हारा बेटा है, छोटा बेटा, वो इसे जानता है और यह जनरल टिलनी जो तुम्हारी बेटा है हेनरी टिलनी, उससे प्यार करती है या कैथरीन, इसलिए शादी करवा लो और इसका सारा जायदाद हड़प लो। यह प्लान बनाता है जॉन थॉर्पे दोस्तों, इजाबेला का भाई। और इधर इजाबेला और तुम आपका ये जेम्स के बीच में काफ़ी ज़्यादा संबंध बढ़ने लगता है, वो एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं और अब वह सगाई करने तक पहुंच जाते हैं। पर तभी आता है तुम्हारा जेम्स और इसका फादर जेम्स और कैथरीन का फादर आता है दोस्तों। वो कहता है कि तुम शादी तो कर सकते हो, मुझे मतलब नहीं है, लेकिन याद रखना मैं अपनी जायदाद में से कुछ नहीं दूंगा। अगर तुमको मेरी जायदाद में से पैसे चाहिए तो तुम्हें सिर्फ और सिर्फ अ, अभी सगाई करनी होगी और दो साल बाद शादी करनी होगी जब तुम फादरी बन जाओगे, लेकिन तुम्हें सिर्फ चार सौ पाउंड मिलेंगे पूरे साल के लिए। यह सब बातें इजाबेला सुन लेती है दोस्तों और वो कहती है कि अब तो ये अमीर नहीं है जेम्स, इससे शादी करने से क्या फ़ायदा। वो उसे क्या करती है दोस्तों, वो छोड़ देती है। जैसा जॉन थेरेपी था दोस्तों कि वो पैसे के पीछे भागता था, वैसे ही इजाबेला भी पैसे के पीछे भाग रही थी और वो उससे सगाई तोड़ देती है जेम्स से उन, उन, उसके पिता के शर्तों को देख करके, और चली आती है कैप्टन टिलनी के पास, जो कि दोस्तों जनरल टिलनी का बड़ा बेटा होता है। अब जनरल टिलनी से इजाबेला सेट है और हेनरी टिलनी और इधर कैथरीन जो है वो प्यार में पड़ चुके हैं। जनरल टिलनी क्या कहता है दोस्तों, उसके मन में लालच आ जाता है कि कैथरीन से भी शादी कर लेंगे और इजाबेला से भी शादी कर लेंगे, इससे क्या होगा, मेरे बेटे जो दोनों बेटे हैं इन दोनों की शादी करवा दूंगा इन दोनों से, कैथरीन और इजाबेला से, और दोनों की प्रॉपर्टी हड़प लूँगा। कैथरीन की प्रॉपर्टी तो मेरी होगी ही, और प्लस मेरे जो बड़े बेटे कैप्टन टिलनी हैं वो शादी कर लेगा इजाबेला से, जिससे जॉन थेरेपी भी मेरे कंट्रोल में आ जाएगा। इसके बाद जनरल टिलनी क्या करता है दोस्तों कि हेनरी टिलनी को बुला लेता है और इधर कैथरीन को भी Northanger Abbey लेकर जाता है, जो कि उसका घर होता है। और वो वहाँ पे जाकर कैथरीन को कहता है कि बेटा तुम यहीं रहोगे अब, और अभी हेनरी टिलनी भी आ रहा है, तुम लोग दोनों अपना बातें करो। तब तक वो क्या करता है दोस्तों कि इजाबेला और इधर जो था, अ, कैप्टन टिलनी उसका संबंध आगे बढ़ाने लगता है, मतलब दोनों बेटों को उन दोनों लड़कियों के साथ बिजी कर लेता है। लेकिन तभी जब हेनरी टिलनी आता है तो वो उससे कैथरीन को बातों बातों में गॉथिक स्टोरी सुनाने लगता है, जिससे सुनकर कैथरीन कहती है ये गलत है, मैंने काफ़ी सारे गॉथिक स्टोरीज पढ़ी हैं, जिसमें जैसे कि मैंने पढ़ा है रेड चीफ, जो कि मिस्ट्री ऑफ वुड अल्फो के द्वारा लिखी गई रेड चीफ स्टोरी को भी मैंने पढ़ा है। तो ये मैं जानता, मैं जानती हूँ कि रेड चीफ ने the mystery of Wood Alfo पे गलत सलत तो लिखा नहीं होगा, मतलब तुम गलत बता रहे हो। और इससे जो कैथरीन होती है उसे जासूसी की एक बात समझ में आती है कि मुझे ये जो Northanger Abbey है इसमें कुछ गड़बड़ी लगी थी। उसे सब चीज़ बातें याद आने लगती है। तब वो पता करती है कि जो जनरल टिलनी है उसकी वाइफ का मर्डर काफ़ी साल पहले हो गया था, लेकिन वो उसे याद नहीं करता।
उसके बाद कैथरीन जो होती है दोस्तों, वो इल, इलेनोर जो होती है उसकी बेटी, किसकी बेटी दोस्तों, जनरल टिलनी की जो बेटी होती है, यानी कि कैथरीन की ननद, उससे जाके बात करती है और कहती है कि तुम्हारे पिता इतना शांत क्यों रहते हैं, तुम्हारी माँ का जो मृत्यु हुआ है उससे जरा सा भी शोक नहीं है। तो वो और इलेनोर और कैथरीन जो होते हैं दोस्तों, वहीं Northanger Abbey में ये ढूँढने लगते हैं कि आखिर उसकी माँ की मृत्यु, एलेनोर की माँ की मृत्यु कैसे हुई। तभी वहाँ हेनरी आता है, अपनी बहन को संभालता है और कैथरीन को भी संभालता है और कहता है कि जनरल टिलनी जो मेरे पिता हैं वो काफ़ी ज़्यादा दुखी रहते हैं, पर वो दिखाते नहीं हैं किसी को, कभी कुछ उन्होंने कहा नहीं, वो काफ़ी ज़्यादा शांत रहने वाले आदमी हैं, वो बहुत याद करते हैं मेरी माँ को, इसलिए ये सब बातें छोड़ना सोचना छोड़ दो। ये सब बातें सुनकर दोस्तों कैथरीन जो होती है वो हेनरी टिलनी को सॉरी बोलने लगती है और उससे प्यार के संबंध में पड़ जाती है दोबारा। और इधर इजाबेला जो होती है दोस्तों, वो लेटर लिखती है कैथरीन को कि देखो ना, कैप्टन टिलनी बहुत बुरा आदमी है, मैं तुम्हारे भाई से ही प्यार करती हूँ। लेकिन जेम्स उसे लेटर लिखकर कैथरीन को बताता है कि वो लड़की सिर्फ और सिर्फ पैसे पे चाहती है, इसलिए उससे दूर रहो। इसमें होता यह है दोस्तों कि इजाबेला के बारे में जनरल टिलनी को पता चल जाता है और जनरल टिलनी क्या करते हैं, इजाबेला को बाहर निकालने लगते हैं। तभी जॉन थॉर्पे आता है और उनके मन में यह बैठा देता है कि यह जो इज, कैथरीन है वो कोई रईस आदमी नहीं है, इसको भगाइए वरना आप इसमें कर्ज है या आप ही को ले डूबेगी। ये सब बातें सुनकर जनरल टिलनी कैथरीन को वहाँ से निकाल देते हैं। वो बारह सप्तों के बाद कैथरीन अपने घर जाती है और काफ़ी ज़्यादा उदास रहती है। वो हमेशा Northanger Abbey के बारे में ही सोचने लगती है और हेनरी के बारे में ही, क्योंकि हेनरी उस वक्त वहाँ नहीं था। जब वो हेनरी वापस आता है दोस्तों, वो पूछता है कैथरीन कहाँ है, मैं कैथरीन से प्यार करता हूँ। और वह उस अपने पिता से लड़ झगड़ कर कैथरीन के पास जाता है और हेनरी कहता है मैं तुमसे प्यार करना चाहता हूँ। तो कैथरीन कहती और उसके पास माता पिता कहते हैं कि तुम्हारे पापा राजी नहीं है इसलिए मैं शादी नहीं करा सकता। तभी एंट्री होता है दोस्तों एलेनोर का, जो कि अब शादीशुदा है और एक रईस आदमी के घर में रहती थी। वो वापस आती है और कहती है कि कैथरीन तुम इससे शादी कर लो, ये बहुत अच्छा है। और अंतिम में हेनरी और कैथरीन की शादी हो जाती है। Thank you दोस्तों, यही नोवेल एंड होती है।